नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों से ये अपील है कि आप सब लोग सुरक्षित रहें, घर पर रहें, अपना ख्याल रखें और अपने साथ साथ अपनों का भी ख्याल रखें। और N T A U G C NET J R F Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई पाँच अपना कर रहे हैं और इसमें हमने नागार्जुन की कविताएँ लगभग सभी कंप्लीट कर ली हैं और इनकी जो आखिरी कविता जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, शासन की बंदूक, उसको हम आज करने जा रहे हैं। लेकिन लेक्चर शुरू करने से पहले दोस्तों एक महत्वपूर्ण चीज़ मैं आप सबको बता दूं कि Hindi sahitya warta परिवार ने आप सब लोगों की सुविधा के लिए UGC NET previous year paper के 2004 से लेकर के 2020 तक के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, लगभग 1000 प्रश्न हमने रखे हैं, जिसको व्याख्या सहित हमने व्याख्यायित करने की कोशिश की है। तो वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मैंने दे दिया है, वहाँ से आप उनको सीधा बाय कर सकते हैं बहुत ही कम पैसा देकर। और ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं यूजीसी नेट की परीक्षा से पहले, ना सिर्फ नेट की परीक्षा से पहले बल्कि कोई भी परीक्षा हम देते हैं तो उससे पहले प्रीवियस ईयर पेपर को करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आपको उनकी व्याख्या मिल जाए तो वो सोने पर सुहागा है। तो यही चीज़ Hindi sahitya warta परिवार ने की है कि कंप्लीट आपको व्याख्या भी उसमें प्रोवाइड की गई है, तो वहाँ से आप उसको ले सकते हैं। तो इससे पहले दोस्तों इकाई पाँच में हमने बहुत सारी चीज़ें अपनी कर ली थी, जिसमें हमने क्विज़ भी कर दी हैं कुछ एक, और लगभग चार इनकी जो कविताएं हैं उनको भी हमने व्याख्यायित कर दिया है। तो आपने अगर अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप उनको भी देख सकते हैं। तो आज हम इनकी जो महत्वपूर्ण कविता है, देखिए शासन की बंदूक, उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए शासन की बंदूक नाम से ही पता चल रहा है कि ये इनकी किस प्रकार की कविता है। एक शासन व्यवस्था के ऊपर जो कुठाराघात करने वाली कविता हो सकती है, इस तरीके की ये कविता है। क्या-क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, कौन-कौन से महत्वपूर्ण पहलू हैं जो शासन की बंदूक से रिलेटेड हैं, वो सब चीज़ें हम आज के इस लेक्चर में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। तो सबसे पहले एक महत्वपूर्ण चीज़ ये भी है, देखिए नागार्जुन जी के बारे में हमने पहले ही लेक्चर में कंप्लीट बता दिया था आपको कि नागार्जुन से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो हमने आपको पहले लेक्चर में बता दिए हैं। तो वहाँ से आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं, इनका जन्म कब हुआ था, इनका वास्तविक नाम क्या था और इनका उपनाम क्या है, है ना, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना पर मिला है। तो ये बेसिक नॉलेज आपको जो भी आपके काव्य में लगे हुए हैं, आपके कवि हैं, उनके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इनकी जो कविता है आज हम उसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि उसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि इसका जो रचना काल है ये 1966 में है, 1966 में इसका इनका जो रचना काल है। एक प्रश्न मैं आपके लिए यहाँ पर छोड़ता हूँ दोस्तों कि जो नागार्जुन है उनका जो काव्य संग्रह है उनको आपने सीक्वेंस वाइज लगाना है या फिर कब से कब तक उन्होंने काव्य रचना रची है, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है देखिए कि राजनीतिक कविता के लिए हिंदी में दोहों का प्रयोग। तो ये इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि मानी जाती है कि दोहों का जो हिंदी में प्रयोग किया है राजनीतिक कविता के लिए, ऐसा अन्यत्र अन्य कवियों में देखने को नहीं मिलता है। ये इनकी बड़ी उपलब्धि मानी जाती है नागार्जुन जी की और ये राजनीतिक कवि के रूप में भी विख्यात हैं, जनकवि के रूप में भी विख्यात हैं, है ना। क्योंकि आगे देखते हैं भी हम ये कहते भी हैं कि क्या बतलाऊं, जनकवि हूं मैं, साफ कहूंगा क्यों हकलाऊं। तो ये मतलब जनमानस के कवि माने जाते हैं नागार्जुन जी। और ये हम पहले वाले लेक्चर से ही पढ़ते रहे हैं, किसान और विद्वान के कवि हैं, ये भी हमने पढ़ लिया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए राजनीतिक कविता के लिए इन्होंने दोहों का प्रयोग किया हुआ है। तो आप देखेंगे जो शासन की बन्दूक कविता है, छोटी सी कविता है, लेकिन देखिए इसमें महज दस पंक्तियां हैं और पांच दोहे इन्होंने रखे हैं जो हिंदी के हैं, ठीक है। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ नागार्जुन जी की जो कविता है देखिए शासन की बंदूक, उसके रिगार्डिंग है। नेक्स्ट है देखिए दमन की निरर्थकता और जनता की विजय में विश्वास। तो जो दमनकारी व्यवस्था है उसकी इन्होंने क्या है निरर्थकता पर विश्वास किया है और जनता की जो जनमानस है, आम सामान्य जो जनमानस है, उसकी जन विजय पर इन्होंने विश्वास किया है। और इसी के चलते इनको क्या कहा जाता है कि ये मार्क्सवादी जो आपके साहित्यकार हैं या प्रगतिवादी साहित्यकार माने जाते हैं, क्योंकि मार्क्सवाद भी इसी बात को मानता है कि अंत में जो क्या हो जाएगा, जब क्रांति हो जाएगी तो जन सामान्य क्या ही राज होगा, ठीक है। तो ये चीज़ इस बात पर ये विश्वास रखते थे। नेक्स्ट देखिए कि राजनीतिक व्यवस्था को चुनौती। तो ये तो सिंपल सी बात है कि जब हम इनकी इस तरीके की कविता रा, राजनीतिक राजनीति के प्रति आक्रोश, भ्रष्ट व्यवस्था के प्रति जो आक्रोश है वो इनके कविता में साफ दिखाई पड़ता है। और यही चीज़ हम देखते हैं कि शासन की बंदूक में भी है और जहां पर इन्होंने राजनीतिक व्यवस्था को खुली चुनौती दी हुई है, ठीक है। तो आगे देखिए मुहावरेदार ठेठ खड़ी बोली व देश शब्दों का प्रयोग। तो ये बात भी हम पहले से इनकी पढ़ रहे हैं कि इनकी जो भाषा शैली है देखिए वो कैसी है, संस्कृतनिष्ठ हिंदी है, लेकिन इसके साथ ही साथ जो खड़ी बोली हिंदी है देखिए वो मुहावरे नुमा इनकी भाषा इस कविता में है और इसमें इन्होंने देश शब्दों का भी प्रयोग किया हुआ है। तो ये एक महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं जो आपको कविता को पढ़ने से पहले पता होनी चाहिए कि इस कविता में ये ये चीज़ें हैं और ऐसी कवि ऐसी जो बातें हैं वो आपको कविता पढ़ने के लिए और ज़्यादा प्रोत्साहित करती हैं कि आप जानने के लिए हमेशा इच्छुक रहते हैं कि क्या ये बात सच में ही है इस कविता में या नहीं है, या इसके अलावा कुछ और चीज़ें भी इनकी कविता में हैं। तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। परीक्षा से पहले आपको इस तरीके के जो व्याख्या वाले प्रश्न हैं वो अब आने लगे हैं, तो आपको उसका जो भाव है उसमें क्या क्या चीज़ें प्रमुख हैं वो पता होना बहुत ज़रूरी है। कई बार आपने देखा होगा कि प्रश्न इस ऐसे ही पूछे जाते हैं कि मान लीजिए आपको तीन चार कविता के ऑप्शन दिए हैं कि उसमें ये कहा गया है कि किस कविता में कौन सी चीज़ कही गई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए शासन व्यवस्था के प्रति विद्रोह है, चुनौती है, है ना। और आपका जो खड़ी जो राजनीतिक कविता है उसके लिए हिंदी में दोहों का प्रयोग है। तो ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं, इसलिए आपको मैंने ये चीज़ें यहाँ पर बता दी हैं। चलिए इसके बाद अब हम देख लेते हैं कि जो नागार्जुन जी हैं उनके संदर्भ में कुछ एक महत्वपूर्ण तथ्य हमने और आपके लिए लाए हैं। तो यहाँ पर देखिए एक बात तो मैंने आपको पहले ही बता दी कि जो नागार्जुन जी थे वो जन कवि हैं और इसीलिए उन्होंने कहा भी है खुद भी, क्या बतलाऊं जन कवि हूँ मैं, साफ कहूँगा क्यों हकलाऊं। तो ये इन्होंने खुद के लिए कहा है, है ना। तो हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि ये पंक्तियाँ किसने अपने लिए कही हैं, स्वयं के लिए कही हैं, तो ये नागार्जुन जी ने ही कही हैं, ठीक है। दमन के लिए जो आपकी अगली पंक्ति है देखिए, ये रामविलास शर्मा जी ने कही है। इनकी जो हमने राजनीतिक दोहों की बात कही थी कि इस तरीके का जो दोहे हैं राजनीतिक, है ना, हिंदी में, वो अन्यत्र कवियों में देखने को नहीं मिलते हैं और इनकी जो सौंदर्य रचना है, है ना, तो इस पर जो रामविलास शर्मा जी हैं वो देखिए क्या कहते हैं। ये कहते हैं कि दमन के लिए शासन बहुत सी बंदूकें इस्तेमाल करता है, नागार्जुन ने उन सबको मिलाकर एक बड़ी बंदूक बना ली है जो नभ में विपुल विराट सी छा गई है। नीचे क्षुब्ध जनता का समूह है जिसे उन्होंने संक्षेप में कंकालों की हूक कहकर मूर्तिमान कर दिया है। चित्रण सौंदर्य का यह कौशल अन्य कवियों के राजनीतिक दोहों में नहीं मिलता या नहीं है। तो ये बात किसने कही है? रामविलास शर्मा जी ने कही है। बहुत लंबा इनका कथन है और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें इन्होंने इसके संदर्भ में कही हुई हैं, नागार्जुन जी के संदर्भ में। तो हो सकता है परीक्षा में ये चीज़ें पूछी जाए, तो आपको इन चीज़ों के लिए भी तैयार रहने की ज़रूरत है। तो ये थे शासन की बन्दूक कविता के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य और नागार्जुन जी के बारे में महत्वपूर्ण कथन, है ना, उनका महत्वपूर्ण कथन। तो ये मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दिया है। I hope आप सब लोगों को शासन की बंदूक जो कविता है उसके जो महत्वपूर्ण पहलू हैं उनके बारे में पता चल गया होगा कि कौन-कौन सी महत्वपूर्ण इसमें चीज़ें हैं। आइए अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये चीज़ें वास्तव में सही हैं या नहीं हैं, व्याख्या करके हम देख लेते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है। सबसे पहले, खड़ी हो गई चांप कर कंकालों की हुक, खड़ी हो गई चांप कर कंकालों की हुक, नभ में विपुल विराट सी शासन की बंदूक। तो देखिए जैसा कि हम पहले से ही आपको कह रहे हैं कि जो नागार्जुन है वो किस तरीके के कवि हैं, जनवादी कवि हैं, जनसामान्य के कवि हैं, ठीक है। और अपनी कविता जो इनकी शासन की बंदूक है, देखिए इसमें इन्होंने भ्रष्ट व्यवस्था को चुनौती देने की बात कही हुई है और ये मानते भी हैं कि जो व्यवस्था है वो बंदूक के बल पर या फिर जैसे हम बोलते हैं कि तलवार की धार पर, है ना, जनता पर शासन नहीं कर सकती, ठीक है, कि जो जनता का प्रतिरोध है वो आगे शासन की बंदूक उसके समक्ष क्या है, एक तरीके से छोटी पड़ जाती है। ये चीज़ इस कविता में हमें देखने को मिलती है, है ना। और इनकी जो कविताओं में हम पहले से ही देख रहे हैं, जब हमने बादल को घिरते देखा है या फिर हमने जो दूसरी कविता देखी थी खुरदरे पैर, तो वहाँ पर हमने देखा कि जो मजदूर हैं, जो किसान हैं, जो कामगार हैं, उनके प्रति इनकी गहरी सहानुभूति है। ठीक है, तो ये चीज़ हमें देखने को मिलती है नागार्जुन जी की कविता में और यहाँ पर भी जन सामान्य के प्रति उनका जो विश्वास है वो इस कविता में देखने को मिलता है। ठीक है, उनकी वेदना को इन्होंने क्या है अभिव्यक्त करने की कोशिश की है और उस पीड़ा को इन्होंने अच्छे से समझा हुआ है, ये चीज़ भी देखने को मिलती है। तो आगे देखिए कि जो इस कविता की बात अगर हम करें, जो शासन की बंदूक इनकी कविता है, देखिए इसमें इन्होंने तत्कालीन जो राजनीति है 1966 की अगर हम बात करें, मतलब 1970 के दशक की जो पश्चिम बंगाल की राजनीति में जो सरकारी जो कलह था या जो अराजकता थी उसके खिलाफ इन्होंने क्या किया है, उससे आपको परिचित करवाने की कोशिश इन्होंने शासन की बन्दूक कविता में की है। ठीक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, है ना, कि जन विरोधी जहाँ पर भी अत्याचार उनको दिखता था उसका विरोध सदैव नागार्जुन जी करते नजर आते हैं अपनी कविताओं के माध्यम से। ठीक है, अगर हम बात करें देखिए यहाँ पर खड़ी हो गई चांप कर कंकालों की भूख, नभ में विपुल विराट सी शासन की हूक। तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि नीचे क्षुब्ध जो जनता है उसका समूह है जिसे उन्होंने क्या कहा है, कंकालों की हूक कहकर मूर्तिमान कर दिया है। तो देखिए ये क्या कह रहे हैं कि खड़ी हो गई चांप कर कंकालों की हूक, है ना। जो तत्कालीन राजनीति का जो मुखौटा उतारते हुए इन्होंने क्या किया है कि जो कंकालनुमा व्यक्तियों की आवाज़ है देखिए वो शासन की बंदूक बनकर आकाश में विस्तृत होकर खड़ी हो गई है। अर्थात जो राजनेता है देखिए उन्होंने अपनी आवाज़ को जनता पर ज़बरदस्ती थोप दिया है। खड़ी हो गई चांप कर कंकालों की हुक। तो कंकाल मतलब जो आम जनमानस है उस पर जो आपकी आपकी जो व्यवस्था है या जो शासन व्यवस्था है उसने क्या कर दिया है, उन पर एक तरीके से उनकी आवाज़ को ज़बरदस्ती ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है जो आम जनमानस है, है ना, व्यवस्था के द्वारा। जब व्यवस्था में अराजकता फैल जाती है और वो जनता के ऊपर अत्याचार करती है, अपनी मनमर्जी करती है, तो ऐसे में ये कह रहे हैं कि जो जो आम जनमानस है वो कंकाल नुमा हो गया है। ठीक है, उस पर जो आपकी शासन की बंदूक है वो लगातार शासन की तलवार उनके ऊपर लटकी रहती है, वो किसी भी तरीके से हर तरीके से जनता का शोषण ही कर रही है। ठीक है, आगे है देखिए कि उस हिटलरी गुमान पर सभी रहे हैं थूक, जिसमें कानी हो गई शासन की बंदूक। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो हिटलर था वो तानाशाह था, अपनी मनमर्जी करता था, हर एक व्यक्ति के ऊपर अपना ही रूल चलाता था। और यही चीज़ हम देखते हैं कि यहाँ पर इन्होंने व्यंग्य करने की कोशिश कही है कि जो तानाशाह हिटलरों के घमंड पर पूरी तरह जो क्या करती है जनता, वो थूक रही है, थू थू कर रही है उस हिटलरी गुमान पर। मतलब जो भी आपकी भ्रष्ट शासन व्यवस्था है देखिए वो ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकता। क्यों? क्योंकि प्रत्येक शासक को बनाने के पीछे शोषित का ही हाथ होता है या जनता का ही हाथ होता है और वो ज़्यादा समय तक नहीं टिक सकती। इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि जो हिटलर था उसको भी बाद में जनता के हाथों ही पराजय का सामना करना पड़ा था। और इसीलिए यहाँ पर देखिए क्या कह रहे हैं, उस हिटलरी गुमान पर सभी रहे हैं थूक, जिसमें कानी हो गई शासन की बंदूक। और जिसके समक्ष ये कहते हैं कि अगर जो जनता है, जन सामान्य है, वो प्रतिरोध कर दे तो उसके सामने क्या हो जाता है, जो शासन की बंदूक है वो भी खत्म हो जाती है। और यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जो तानाशाह हिटलर है, देखिए उस पर जो तानाशाही सरकार है उस पर सभी लोग थू थू कर रहे हैं और जो शासन की बंदूक है उनके समय में, या मतलब जो शासन व्यवस्था है वो कानी हो गई है, मतलब उसे कुछ भी नज़र नहीं आता सिवाय अपने स्वार्थ के। तो ये चीज़ हम आज भी देखते हैं, आज भी ये कविता उतनी ही प्रासंगिक है जितनी ये सत्तर के दशक में थी जब इसको लिखा गया था। आज भी हम देखते हैं कि जो राजनीतिक लोग हैं वो अपना उल्लू सीधा करने के लिए जन सामान्य से कोई भी सरोकार न रखकर बस अपने स्वार्थ सिद्धि में ही लगी हुई होती है। ठीक है, हम लगातार भारतीय राजनीति में आज भी ये चीज़ हमें देखने को मिलती है, है ना। और जिसमें हमारी जो शासन व्यवस्था है देखिए ये पूरी तरीके से कानी हो गई है। और यहाँ पर हम देखते हैं कानी में आपका जो क्या है, जो देशज शब्द ये माना जाता है। ठीक है, बड़ी बधिरता दस गुनी बने विनोबा मूक। तो बधिरता से मतलब है देखिए बहरापन। बहरापन से क्या मतलब समझते हैं आप कि बढ़ी बधिरता दस गुनी बने विनोबा मूक। विनोबा यहाँ पर सिर्फ विनोबा भावे जी नहीं है जो स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, बल्कि हर वो व्यक्ति विनोबा भावे है जो अपने आप में क्या है, एक बुद्धिजीवी है, जो महात्मा है, या फिर जो भारतवर्ष के जो जो एक रिकॉग्नाइज पर्सनैलिटीज़ हैं वो भी आप देखते हैं कि किस तरीके से एक तरीके से मूक बने हुए हैं। बड़ी बधिरता दस गुनी मतलब उस शासन व्यवस्था जब अराजक हो जाती है तो ऐसे में हम देखते हैं कि जो बड़े बड़े महात्मा संत भी हैं वो भी क्या है आपके एक तरीके से मूक बन जाते हैं, दर्शक बन जाते हैं। और बधिरता और बहरापन मतलब किसी को किसी से कोई भी सरोकार ना हो जहां पर, इसी के चलते हम देखते हैं कि अराजकता फैलती है। और यही चीज़ हमें देखने को मिलती है कि जब शासन व्यवस्था में क्या आ जाती है, विकृतियां आ जाती हैं। ठीक है, तो जो कहने का मतलब ये है कि जो तानाशाह राजनेता है देखिए उनके नेतृत्व में शासन जो है वो पूरी तरीके से अस्त व्यस्त हो जाता है और जनता की आवाज़ वो आवाज़ को सुनना वो बंद कर देते हैं। इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि जो बड़ी बधिरता दस गुनी बने विनोबा मूक। और ऐसी स्थिति में जो महान हस्तियां होती हैं देखिए वो भी मौन हो गई हैं। और ये चीज़ हम आज भी देखते हैं कि जो बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ हैं या जो क्रिकेटर्स हैं, जो स्टार्स हैं, वो भी आप देखते हैं कि कभी कहीं ना कहीं शासन व्यवस्था के ही साथ खड़े होते हैं अपना उल्लू सीधा करने के लिए, है ना। तो ये चीज़ें हैं, मतलब देश की जो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके पक्ष में या जिसके विपक्ष में या जो गलत हो रहा है हमारे देश में, उसके खिलाफ अगर ऐसी महान हस्तियां बोलती हैं तो उसका प्रभाव हमें देखने को मिलता है। लेकिन आज भी हम देखते हैं कि हमारे भारतवर्ष की ये विडंबना रही है कि जितनी भी हमारी इस तरीके की रिकग्नाइज पर्सनैलिटीज़ हैं वो हमेशा मूक ही बनी रहती हैं, ठीक है। तो इसी के चलते जो शासन व्यवस्था है जो वो ज़्यादा अराजक हो जाती है, क्योंकि उनका विरोध करने की ताकत आम जनमानस में नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि जो जनमानस है वो हमेशा से ही शोषित रहता है, ठीक है, क्योंकि अंत में जो बुराई की हार निश्चित है, है ना। ये चीज़ नागार्जुन जी की इस कविता में भी देखने को हमें मिलेगी। देखिए आगे क्या कह रहे हैं, धन्य धन्य वह शासन, धन्य धन्य वह, धन्य वह शासन की बंदूक। तो यहाँ पर व्यंग्य किया गया है देखिए किसके द्वारा, नागार्जुन जी के द्वारा, कि जो ऐसी व्यवस्था है वो वाकई में धन्य है, धन्य है वो शासन की बंदूक। तो ये यहाँ पर इनको एक तरीके से क्या कर रहे हैं, व्यंग्य कर रहे हैं कि ये शासन क्या है, धन्य है। जहां पर देखिए क्या है आगे, सत्य स्वयं घायल हुआ, है ना, गई अहिंसा चूक, जहां तहां दगने लगी शासन की बंदूक। तो देखिए कहने का मतलब क्या है कि जहां सत्य घायल हो चुका है और चारों ओर हिंसा का वातावरण बन चुका है, ठीक है, मतलब अहिंसा अब बेकार का सिर्फ शब्द का नाम रह, शब्द ही रह गया है और स्वयं जो सत्य है वो एक तरीके से घायल हो चुका है। जहां तहां दगने लगी शासन की बंदूक, चारों ओर हिंसा ही हिंसा का वातावरण देखने को मिलता है और शासन जो है वो जनता पर जब चाहे जहां चाहे अपनी बंदूक तान रहा है। आप भी देखते हैं कि हर कोई किसी को आज की डेट में देशद्रोही करार दिया जा रहा है, ठीक है। वो भी एक तरीके से गलत बात है कि अगर जो आप सरकार का विरोध कर रहे हैं तो वो क्या है, वो देशद्रोही है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। चलिए आगे है देखिए, जली ठूंठ पर बैठकर गई कोकिला कूक, बाल न बांका कर सकी शासन की बंदूक। तो यहां पर जो जन सामान्य की सामूहिक शक्ति है देखिए उसमें विश्वास की बात नागार्जुन स्पष्ट रूप से करते हुए हैं और एक खुली चुनौती प्रशासन शासन व्यवस्था को दे रहे हैं कि जली ठूंठ पर बैठकर गई कोकिला कूक। जली ठूंठ मतलब सब कुछ भले ही नष्ट हो जाए, शासन व्यवस्था को ये लगता हो कि अब हम ही हम हैं, हमारे सामने कोई भी नहीं है, उस ठूंठ के ऊपर बैठकर जो कोकिला है वो कूक रही है। कोकिला से अभिप्राय है जो आपका आम जनमानस है, है ना, वो सब कुछ खत्म होने के पश्चात भी अगर उठ जाता है तो बाल न बांका कर सकी शासन की बंदूक। जो शासन व्यवस्था है वो उसका बाल भी बांका नहीं कर सकती, है ना।
आ, मतलब कहने का मतलब ये है कि जो भ्रष्ट नेता हैं वो जनता का कुछ नहीं कर सकते, इन्हें या तो अव्यवस्था को सुधारना पड़ेगा या शासन को छोड़ना पड़ेगा। ये खुली चुनौती यहाँ पर इनके द्वारा दी गई है और बहुत ही प्रासंगिक और ये अब मार्मिक जो कविता इनकी शासन की बन्दूक kavita है। आई होप आप सब लोगों का इसका जो अर्थ है वो समझ आ गया होगा और इसकी जो मूल बात है या मूल जो प्रतिपाद्य है वो कौन सा है वो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको दोस्तों अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए और अपने दोस्तों के बीच में इसको शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को subscribe करना भी ना भूलें। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द मुलाकात होगी एक नए लेक्चर्स के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, शब्बा खैर।